Global markets today of stock market क्या होगा आज भारतीय बाजार में? Dow Jones, Nasdaq, S and P five hundred and Russell two thousand. Russia और अमेरिका के बाज़ारों में इकतीस दिसंबर को क्या हुआ, हम आपको उसका update इसलिए बताना पड़ता है कि हमको ये Dow jones की जो इफ़ेक्ट है हमारे निफ्टी और Niftybank और हमारे इंडियन स्टॉक मार्केट पे भी पड़ता है, एशिया बाजार, एशी, एशियन मार्केट में भी पड़ता है दोस्तों। तो इसे, इसको समझना बहुत ज़रूरी है। चलिए आज क्या होने वाला है निफ्टी में और स्टॉक मार्केट से सेंसेक्स कैसा हाल रहेगा ज़रूर हम आपको बताएंगे। चलिए अब देखिए, Dow jones जो है थर्टी फर्स्ट को दो हज़ार इक्कीस में बंद हुआ था दोस्तों, thirty six thousand three hundred thirty eight point three zero dollar minus zero point one six percent and Nasdaq fifteen thousand six hundred forty four point nine seven dollar minus zero point one six percent and S and P five hundred four thousand six four thousand seven hundred sixty six point one dollar minus zero point two six percent and Russell two thousand five hundred minus zero point one five percent two two four five point three one percent and Nifty and Nifty fifty Nifty fifty Nifty fifty seventy thousand three five three hundred fifty four point zero five. दोस्तों Nifty50 जो है हमारा सत्रह हज़ार तीन सौ चौवन रुपया पाँच पैसा पर बंद हुआ। ये तो हरे तोते की तरह चमक रहा था इकतीस दिसंबर पिछले साल दो हज़ार इक्कीस में हम लोग ने देखा अंतिम सेशन में क्या गजब का। लेकिन दोस्त ये ओमाइक्रॉन के चलते हमारा जो अमेरिकी बाज़ार है और जो विदेशी बाज़ार है हल्का लाल निशान में तो देखने को मिला, उसका प्रभाव ज़रूर आज रहेगा। और वो चलिए हम आपको डिस बता दें कि निफ्टी क्या कहता क्या है। तो इसका अभी तक का तो इकतीस दिसंबर को सत्रह हज़ार तीन सौ चौवन पे बंद हुआ दोस्त। और ये एक साल में किया इसका जानना बहुत, उस दिन क्या इकतीस तारीख को ये लो में गया था आपको डे लो डेलो सत्रह हज़ार दो सौ अड़तीस, सत्रह हज़ार दो सौ अड़तीस रुपया पचास पैसा। दिन भर कारोबार करता रहा nifty50 सत्रह हज़ार दो सौ अड़तीस रुपये से नीचे नहीं जा सका, ऊपर ही उछलता रहा और लास्ट सत्रह हज़ार चार सौ तक गया था दोस्त। हमें याद है कि सत्रह हज़ार चार सौ तक गया था, आप जाकर देख लीजिए कितना गया था। सत्रह हज़ार चार सौ अस्सी पैसा पे ये लास्ट गया था और लास्ट में जाकर सत्रह हज़ार तीन सौ चौवन रुपये पाँच पैसा में बंद हो गया दोस्त। लेकिन अब क्या ये बेस सबसे बड़ा क्या है, अभी तो हम लोग बुलिश हैं, nifty50 जो है बुलिश है, वेरी बुलिश तो नहीं है लेकिन बुलिश है। लेकिन अब देखिए बेस ये सत्रह हज़ार तीन सौ इकतीस रुपया, सत्रह हज़ार तीन सौ इकतीस रुपया का बहुत बढ़िया ज़बरदस्त बेस बनाया हुआ है दोस्त। मतलब कि ये पीरियड जो इसका है, एक बिंदु जो एक कील होता है, धुरी होता है, जो जड़ होती है इसकी मजबूत है। और सत्रह हज़ार तीन सौ इकतीस रुपये से नीचे अगर ये सत्रह हज़ार चार सौ, सत्रह हज़ार तीन सौ चौवन रुपया में जो बंद हुआ है तो दोस्त अगर ये सत्रह हज़ार तीन सौ इकतीस का बेस तोड़ता है, अगर ये तोड़ता है नीचे आता है, तो समझ लीजिए कि आज मार्केट में बहुत ही तूफान आ जाएगा। और ये सत्रह हज़ार दो सौ की तरफ अगर ये सत्रह हज़ार तीन सौ इकतीस का तोड़ दिया तो सत्रह हज़ार दो सौ इकसठ रुपया तैंतालीस पैसा भी देखने को मिल गया, तो समझ लीजिए कि और ख़तरा बढ़ जाएगा। और एक बार फिर निफ्टी नीचे आकर सत्रह हज़ार एक सौ अड़सठ रुपया बत्तीस पैसा पे हो सकता है कि बंद हो जाए। और हमारी intraday tech Mumbai MBA VK Singh की तो अलग ही राय है, जो लास्ट सेशन से पहले से चल रहा है वो ज़रूर दिखेगा, हो सकता है। लेकिन ईश्वर न करे कि हमारी एनालिसिस सही हो जाए, एक बार गलत होना ज़रूरी है। शेयर मार्केट बढ़िया रहेगा तो कोई बात नहीं है, हम भले हमारी एनालिसिस गलत हो जाए। चलिए दोस्त, दूसरी तरफ अगर ये nifty50 सत्रह हज़ार तीन सौ पे बंद हुआ है, सत्रह हज़ार तीन सौ चौवन रुपया पाँच पैसा पे, अगर ये खुदा न खास्ता अगर कोई करामात हो जाए और कुछ अच्छी खबर खबर आ जाए ओमाइक्रोन को लेकर, लॉकडाउन नहीं लगे, तो समझ लीजिए कि ये आपको बुलिश बुलिश है तो वेरी बुलिश भी हो सकता है, लेकिन ऐसा कोई चांस लगता नहीं दोस्तों। तो सत्रह हज़ार चार सौ, सत्रह हज़ार तीन सौ अड़सठ, सॉरी, सत्रह हज़ार तीन सौ अड़सठ रुपया की तरफ जाएगा अगर तो समझ लीजिए कि अगर सत्रह हज़ार तीन सौ अड़सठ की तरफ गया तो उसके बाद सत्रह हज़ार तीन सौ तिरासी को टच करेगा, और सत्रह हज़ार तीन सौ तिरासी टच किया दोस्त तो सत्रह हज़ार तीन सौ अंठानवे, सत्रह हज़ार तीन सौ अंठानवे, ये सत्रह हज़ार तीन सौ अंठानवे तो बड़ा मुश्किल लगता, हो सकता दिन भर में टच करे, लेकिन आज निफ्टी का लेवल तोड़ने का संकेत दे रहा है दोस्त। चलिए अब तो सवा नौ बजे का इंतज़ार है, हम बने रहेंगे, आपको हर घंटे आपको update करते रहेंगे क्या बेचना है क्या खरीदना है। अगर अभी तक पहली बार आए intraday tech Mumbai MBA VK Singh पे, तो सबसे बड़ी जान लीजिए 2021 में 2000% तक हमने प्रॉफिट, कंपाउंडिंग प्रॉफिट दिलवाया। अब टारगेट है, टारगेट है 2022 में 5000%, मतलब कि एक करोड़ का पाँच पचास करोड़, एक करोड़ का पचास करोड़ करना एक साल के अंदर, लेकिन एक साल भी नहीं लगता है हमारे टारगेट में, छः महीना में, तीन महीना में पूरा हो सकता है। तो उसके लिए आपको बेल घंटी जो आइकन है दबा कर रखना पड़ेगा, क्योंकि हम चौबीस घंटा में कभी भी बोलते हैं दोस्त खरीद लो, बेच लो या रखो, या ख़रीदेंगे बेचेंगे कल क्या करेंगे, तो आपको कैसे पता चलेगा? इसलिए नहीं पता चलेगा कि आपने बेल घंटी दबाया नहीं, सब्सक्राइब किया नहीं, तो आपको कुछ भी नहीं, तो पाँच हज़ार परसेंट का पाँच परसेंट भी आपको प्रॉफिट नहीं हो सकता है। चलिए दोस्त अब बनाए बैंक, Niftybank. Niftybank को भी देखना पड़ेगा। ये तो हम लोगों ने देखा Niftybank जो है ये आपको बेरिश है, भालू इस पे हा, हावी है। बेरिश मतलब जानते ही हैं भालू होता है, भालू जो है बुल पे निफ्टी, Niftybank को लेकर भालू जो महाराज हैं बैल, बैल पे चढ़े हुए हैं। अब देखिए आज भी चढ़ते हैं कि उतरते हैं, कि भालू पीछे भागता है या बुल इसको खदेड़ता है। चलिए देखते हैं दोस्त, ये बंद हुआ था क्लोज बैंक, बैंक निफ्टी जो बंद हुआ था पैंतीस हज़ार चार सौ इक्यासी रुपया पे तीस सत्तर पैसा, चार सौ एक पैंतीस, पैंतीस हज़ार चार सौ इक्यासी रुपया सत्तर पैसा पे ये क्लोज हुआ दोस्त। हम लोग लास्ट, लास्ट ईयर थर्टी फर्स्ट दिसंबर को अंतिम सेशन में बैंक निफ्टी को देखे थे पैंतीस हज़ार चार सौ इक्यासी रुपया, ये लाल निशान में बंद हुआ था। और इसका दिन भर, दिन भर ये खेल करता रहेगा, उछल कूद कुश्ती करता रहा, तो पैंतीस हज़ार एक सौ तेरह रुपया पचहत्तर पैसा में डे ले डे लो, मतलब दिन भर में सबसे निचला स्तर इसका पैंतीस हज़ार एक सौ तेरह रुपया पैंतीस हज़ार एक सौ तेरह रुपये पचहत्तर पैसा में गया था उठा पटक करने के बाद, और ज़्यादा से ज़्यादा ये ऊपर गया था तो पैंतीस हज़ार पाँच सौ छियानवे रुपया से ज़्यादा नहीं पहुंच पाया, इसलिए कि ताकत ही इसकी कमज़ोर हो गई और ये कमज़ोर पड़ गया ओमाइक्रोन को लेकर, इसलिए कि उस पर भी वायरस का, ये हमारे शेयर मार्केट में भी वायरस का जो इम्यूनिटी कमज़ोर हो गया दोस्त। अब देखिए ये इम्यूनिटी कहाँ तक कमज़ोर होता है, शेयर मार्केट की इम्यूनिटी कमज़ोर हो गई तो बड़ा दिक्कत हो जाएगी। लेकिन अब आप चलिए दोस्तों देखते हैं कि ये बेस कितना बनाया हुआ है। सबसे बड़ी चीज़ ये देखना ज़रूरी है, ये बेस जो है बहुत, इसलिए कि जड़ जब मजबूत रहेगी तो ठीक है। अगर चलिए वो माइक्रोन एक, एक महीना दो महीना तक रहेगा, लेकिन इसमें अगर ये ज़्यादा नीचे ऊपर नहीं हुआ और उसी पे थोड़ा रहता रहे सौ दो सौ रुपया का डिफरेंस में, तो हम एक बहुत बढ़िया एक मुकाम हासिल कर सकते हैं दोस्त। चलिए पैंतीस तीन सौ, सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि पैंतीस तीन सौ संतानवे सैंतालीस पैसा ये बेस बनाया हुआ है Niftybank. जी दोस्त, Niftybank अगर पहली बार आए intraday tech Mumbai पे तो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं दोस्त, आप किसी तरह आ गए हैं और अभी तक आप नहीं जानते थे Dow jones और S&P500 and Nasdaq क्या करने वाला है, क्या हुआ था। अगर इस तरह का पहला वीडियो देख रहे हैं तो हमारा पिछला वीडियो जरूर देखिए और किस तरह का हम एनालिसिस करते हैं और हमारी एनालिसिस कितना परसेंट सटीक और सही होता है, ज़रूर आपको प्रॉफिट होगा। अगर शेयर मार्केट में रहना है तो आज नहीं तो कल करेंगे, तो आज ही कर लीजिए, क्या फ़र्क पड़ता है। बहुत लोग तो हैं देखते ज़रूर हैं, लेकिन पता नहीं क्या बात है कि सब्सक्राइब नहीं कर पाते। चलिए सब्सक्राइब नहीं कीजिए तो हमारा नुकसान कुछ नहीं है, हमें तो बढ़िया ही है, आपको प्रॉफिट पाना है तो आप सब्सक्राइब कीजिए, नहीं पाना है कोई बात नहीं है। चलिए अब ये पैंतीस एक सौ संतानवे दोस्तों, Niftybank intraday tech Mumbai MBA VK SINGH का एनालिसिस बता रहा है कि पैंतीस एक सौ पैंतीस एक सौ संतानवे की तरफ जाने का संकेत दोस्त दे रहा है। पैंतीस एक सौ संतानवे की तरफ ये इसलिए कि बेस ये तोड़ने वाला है और ये दो बेस तोड़ के पैंतीस एक सौ संतानवे चला गया तो बड़ा ही दिक्कत होगा। हम तो चाहते हैं दोस्त कि ये बेस तोड़कर वो नीचे नहीं ऊपर चला जाए, पैंतीस छः सौ इक्यासी की तरफ, पैंतीस छः सौ इक्यासी। जी दोस्त, कभी कभी क्या होता है दोस्त, हम मिस्टेक हो जाता है, इसलिए अभी जो है उसकी व्यवस्था कर रहे हैं, कैमरे की कैमरा एकदम फिक्स कर दें और पूरा बोर्ड ब्लैक बोर्ड जो दिखे लिखते हैं तो आप लोगों को कष्ट नहीं होगा। कभी कभी क्या होता है कि ये छुप जाता है, तो सही बात है, कमेंट में कुछ लोग किए थे, चलिए उसका हमने ध्यान रख दिया। ये पैंतीस छः सौ इक्यासी हम चाहते हैं। Niftybank तो देखिए बेरिश है, बहुत ही भालू हावी है, पैंतीस हज़ार एक सौ संतानवे दिखता है intraday Mumbai B K Singh analysis में, लेकिन ये एनालिसिस हमारी फेल हो जाए हम तो यही चाहते हैं। और ये पैंतीस छः सौ इक्यासी अट्ठारह पैसा की तरह चला जाए तो क्या बल्ले बल्ले मज़ा आ जाए दोस्त। और अगर वो माइक्रोन का प्रभाव हुआ, अगर माइक्रोन के चलते भारत में किसी हिस्से में लॉकडाउन की स्थिति बनी तो क्या होगा शेयर मार्केट का, अगला वीडियो इसी पे आप ज़रूर देखिए और बेल घंटी दबा देंगे तभी आपको पता चलेगा हर घंटे की क्या बेचना है, क्या ख़रीदना है और कब खरीदना है, कब बेचना है, समय टाइम सब कुछ बेल घंटी दबाए रहेंगे तभी पता चलेगा, वरना किसी को पता नहीं चलेगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।